Hello students, welcome back again in science class. तो हमने लास्ट वीडियो में डेफिनेशन पढ़ी थी इग्निशन टेम्परेचर की, तो उससे रिलेटेड एग्जांपल दिए गए हैं, उनके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। Ignition temperature of phosphorus is 35 degree Celsius. It's mean अगर हमें फॉस्फोरस को बर्न करना है, फॉस्फोरस जो है उसको अगर हमें जलाना है तो हमें उसे 35 डिग्री सेल्सियस तक क्या करना पड़ेगा, हीट करना पड़ेगा। So unless the phosphorus is heated to the 35 degree Celsius it will not catch fire. तो जब तक इसको 35 डिग्री सेल्सियस तक हम गर्म नहीं करेंगे ये क्या नहीं करेगा, आग नहीं पकड़ेगा। However if temperature of air is 35 degree Celsius और more, phosphorus will catch fire without heating. और अगर जहाँ पर फॉस्फोरस रखा गया है उसके आसपास की जो एयर है उसका टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस है, उससे ज़्यादा है, तो जो फॉस्फोरस होगा वो बिना किसी हीट के ही क्या कर लेगा, आग पकड़ लेगा। A matchstick can light up alcohol comma benzene either paper and LPG. तो जो मैचस्टिक होती है यानी कि जो माचिस की जो तिल्ली होती है वो जला सकती है, या हम माचिस की तीली से क्या कर सकते हैं, अल्कोहल को जला सकते हैं, बेंजीन को जला सकते हैं, ईथर को जला सकते हैं, पेपर को भी जला सकते हैं और एलपीजी को भी जला सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें लॉग ऑफ वुड यानी कि लकड़ी का अगर कोई लॉग है या टुकड़ा है, can not light up by a matchstick, उसको हम एक मैचस्टिक से या माचिस की तीली से नहीं जला सकते। किसको, लकड़ी के एक लॉग को या लट्ठे को। जबकि जो हम, मैंने आपको पहले एग्जांपल दिए जैसे अल्कोहल, ईथर, पेपर, एलपीजी, इन सबको हम एक माचिस की तीली से या मैच स्टिक जो होती है आपकी उससे हम उसको जला सकते हैं। So for alcohol, ether, benzene and L P, LPG the ignition temperature is very low. ऐसा क्यों? क्योंकि इसका रीजन है जो आपके एलपीजी, ईथर, बेंजीन, अल्कोहल है, इनका जो इग्निशन टेम्परेचर जो है वो बहुत कम है, इसलिए आसानी से आग पकड़ लेते हैं। And for a log of wood it is very high. जबकि अगर हम बात करें लकड़ी के लट्ठे से कंपेयर करें तो इसका जो इग्निशन टेम्परेचर होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है और इतना टेम्परेचर जो मैचस्टिक होती है वो प्रोवाइड नहीं करा पाती है, तो जो wood of log of wood होता है वो आग नहीं पकड़ता है। Thus combustible substance having a low ignition temperature burn easily and those having the high ignition temperature can not can not catch fire easily. तो इस प्रकार वो कंबंशन सब्सटेंसेस जिनका इग्निशन टेम्परेचर कम होता है वो आसानी से आग पकड़ लेते हैं या उनमें आसानी से आग लग जाती है, जबकि जिनका इग्निशन, इग्निशन टेम्परेचर हाई होता है वो जल्दी से आग नहीं पकड़ते हैं। A substance can not catch fire और burn as long as its temperature is lower than its ignition temperature. एक सब्सटेंस तब तक आग नहीं पकड़ेगा जब तक इसका टेम्परेचर इसके इग्निशन जब तक इसका इग्निशन टेम्परेचर से जो हीट है वो कम होगी, या हम इसको बोल सकते हैं a substance can not catch fire एक सब्सटेंस तब तक आग नहीं पकड़ेगा या जलेगा as long as its temperature is lower than the ignition temperature. तो वो सब्सटेंस तब तक आग नहीं पकड़ेगा जब तक उसका टेम्परेचर जो है वो इग्निशन टेम्परेचर टेम्परेचर से कम बना रहे, या हम उसको उतना हीट ना करें जितना उसका इग्निशन टेम्परेचर है। When a burning matchstick is brought near the candle candle wick, it heats the wick of the candle up to its ignition temperature and the candle wick start burning. तो जब हम मैच स्टिक को पास लाते हैं, नज़दीक लाते हैं कैंडल विक के या कैंडल का जो धागा होता है उसके पास, thus combustion of any substance, sorry, it heats the wick of the candle up to it the ignition temperature. तो वो जो मैचस्टिक होती है वो इसको हीट करती है कैंडल विक को, कहाँ तक, इसके इग्निशन टेम्परेचर तक। जैसे ही वो हीट इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच जाती है, जो कैंडल का वीक होता है वो आग पकड़ लेता है। Thus combustion of any substance only take place when that substances are reach to their ignition temperature. तो जो कंबंशन होता है किसी सब्सटेंस का वो तभी हो सकता है जब वो सब्सटेंस या जो हम सब्सटेंस यूज कर रहे हैं उसको उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचा दें। जब वो इग्निशन टेम्परेचर तक हीट कर दिया जाएगा तो वो सब्सटेंस आग पकड़ लेगा, अदरवाइज वो आग नहीं पकड़ेगा। इनफ्लेमे इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस यानी कि ऐसे सब्सटेंसेस जो ज्वलनशील होते हैं। The substances we have low ignition temperature, ऐसे सब्सटेंसेस जिनका इग्निशन टेम्परेचर बहुत कम होता है are called the inflammable substances. उनको हम इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस या ज्वलनशील पदार्थ के नाम से जानते हैं और ये बहुत ही जल्दी आग पकड़ लेते हैं। तो इनसे इन काफ़ी टेक इनको ध्यान से इनको रखना चाहिए या इनको ध्यान से यूज करना चाहिए। तो एग्जाम्पल दे रखे हैं जिनसे हमें कुछ आइडिया लग जाएगा इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस के बारे में। For example alcohol, ether, carbon disulphide, benzene, petrol, LPG, synthetic fibres etcetera are the some examples of the inflammable substances. और इनका जो इग्निशन टेम्परेचर होता है वो बहुत कम होता है, यानी कि इतना आ, कम इनको हीट चाहिए होती है जो नॉर्मली इनको आसपास के एटमॉस्फेयर से, एनवायरनमेंट से इनको ईजिली मिल जाती है, तो ये बहुत ही आसानी से आग पकड़ लेते हैं। तो इन सब्सटेंसेस को हमें बहुत ही ध्यान से यूज करना चाहिए ताकि ये आग या फायर कैच ना कर सके। Examples to prove that excess supply of supporter of combustion lead to the complex combustion.
Leads to the complete combustion. तो कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर दिए गए जो कि प्रूव करते हैं कि अगर हम ज़्यादा मात्रा में या एक्सेस सप्लाई करें सपोर्टर ऑफ the combustion तो जो आपका कंबंशन होता है वो कंप्लीट हो जाता है। When wood is burnt in the chula then the then gaps are left between the various logs of wood. These gaps are left for the air to enter the chula to provide the supporter of combustion for the burning process. तो जब हम लकड़ी को चूल्हे में जलाते हैं तो लकड़ियाँ जो होती हैं उनके बीच में हम गैप रखते हैं। क्यों रखते हैं? ताकि जो लकड़ियाँ हैं उनमें उनको इजीली ऑक्सीजन मिल सके और जो कंबंशन है वो आसानी से हो सके। उन जब लकड़ियाँ होंगी उनको जब ऑक्सीजन आसानी से मिलेगी तो सपोर्टर ऑफ कंबंशन जो होगा वो इंक्रीज होगा, जिससे बर्निंग प्रोसेस जो होगी वो तेज होगी। इन ए सिगरी और अंगीठी which is use to burn the coal और चारकोल, एक सिगरी या अंगीठी जिसका यूज किया जाता है चारकोल को बर्न करने के लिए। An iron grate made of an iron grate made up of iron bars and having the space in between is used. तो जो सिगरी होती है या अंगीठी होती है उसका यूज किया जाता है कॉल या चारकोल को जलाने के लिए। An iron grate made of iron bars and having space is between it use. तो एक आयरन जो गेट ग्रेट होता है जो कि बना हुआ होता है आयरन बार का, वो बन, इसके ऊपर लगाया जाता है और जिसमें क्या होता है कुछ स्पेस होता है ताकि जो ऑक्सीजन है वो ईजिली मिल सके। This grate is provide to the supply the supporter of combustion air to the burning coal through the holes. तो जो ग्रेट होता है वो सप्लाई करता है सपोर्टर ऑफ कंबंशन की एयर की, ताकि जो बर्निंग कोल जो है वो इजीली बर्न हो जाए। The burners of the burners of kerosene pressure stove and cooking gas stove are design in such a way that they take adequate supply of oxygen from the surrounding air for the proper combustion of fuel. तो जो बर्नर्स हो, बर्नर होते हैं, जैसे कि आपको अपने जो एलपीजी सिलेंडर में हम यूज करते हैं ना बर्नर, जो हमारा जो घरों में या किचन में यूज होने वाला जो एडवांस चूल्हा होता है, तो उसके ऊपर जहाँ से फ्लैम निकलती है उनको हम बर्नर्स बोलते हैं। तो जो बर्नर्स होते हैं, चाहे फिर वो केरोसिन प्रेशर के स्टोव के अंदर हो या फिर जो गैस स्टोव जिनका हम यूज करते हैं घरों के अंदर वो हो, वो उनको कुछ इस प्रकार से डिज़ाइन किया जाता है कि उनको अच्छी या प्रॉपर अमाउंट में ऑक्सीजन मिल सके और जो कंबंशन की प्रोसेस है वो कंप्लीट हो सके या प्रॉपर कंबंशन फ्यूल का हो सके। इसलिए उनमें जगह जगह पोर्स छोड़े जाते हैं ताकि वहाँ से गैस भी निकले और उनको अच्छे से ऑक्सीजन भी मिले, और जो यूटेंसिल्स होती है उनके लिए भी जगह दी जाती है ताकि वो थोड़ा ऊपर रहे, उनके एकदम उनके टच में नहीं होंगे, उनसे थोड़ा ऊपर होंगे बर्नर से, ताकि उनको चारों तरफ से ईजिली ऑक्सीजन या सपोर्टर मिल सके।
तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम examples to prove that the ignition temperature necessary for combustion इसके बारे में रीड करेंगे। So thank you and watch the video carefully.